कहानी की सुरुवात में हमें क्लोई नाम की एक लड़की को दिखा जाता है क्लोई के माता पिता की डेथ हो चुकी है इसलिए वो अपने भाई के साथ रहती है क्लोई के पास बैंक वालों का कोल आया था बैंक वालों को कहना था कि क्लोई अपने सारे लोन को जल्दी से बैंक में जमा कर दे तो वो कहती है कि अभी हमें तक हमारे डैट के इंसोरेंस के पैसे नहीं मिले हैं इसलिए हम इस महिने की लोन को नहीं जमा कर सकते हैं इसके बाद bank वालों का call कट हो जाता है अब Chloe अपने भाई TJ के पास call करती है टीजे अपने घर की problem को solve करने के लिए अपने साथी Tom के साथ मिल करके एक robbery करने वाला है ये लोग robbery का पूरा plan Tom के iPhone में design किये थे और उसी की हिसाब से ये लोग bank में robbery करने वाले हैं इनके पास एक gun भी थी लेकिन वो पूर तरीके से एक fake gun थी Tom अंदर जा करके bank में robbery करने वाला था और TJ बाहर car को चलाने के लिए तयार था इसके बाद Tom robbery करने के लिए mask को पहनता है और bank के अंदर जाता है लेकिन अंदर जाने के बाद उल्टा Tom के साथ बहुत बुरा हो जाता है bank का guard Tom को गोली से सूट कर देता है जिसकी वज़े से Tom को गोली लग जाती है वो इनकी कार के उपर gun से firing करता है तोम के कहने पर TJ कार को ले करके यहां से भाग जाता है वो भाग करके सीधा अपनी घर अपनी बहन के पास आता है टीजे बहुत डरा हुआ था घर आने के बाद वो ये सभी बाते अपने बहन को बताता है जब Chloe को पता चलता है कि Tom को गोली लग गई है तो वो बहुत उदास हो जाती है क्योंकि Chloe Tom को डेट कर रही थी और वो उससे साधी भी करने वाली थी इधर पुलिस वाले Tom के डेट बोडी के पास आते हैं और बीना उसके बोडी को चेक किये उसे मिर्द घोसित कर देते हैं और Tom की बोडी को पोस्ट माटम के लिए भेज देते हैं इधर टीजे अपनी बहन को पूरा प्लैन बता रहा था कि ये लोग किस तरीके से रोबरी करने वाले थे वो टीजे से पूछती है कि तुमने कोई सबूत तो नहीं छोड़ और जैसे ही फोन चेक हुआ तो सबसे पहले पुलिस टीजे को उठाने के लिए आएगी यानि कि अगर इन लोगों ने कुछ भी नहीं किया तो टीजे फसने वाला है और ये जुर्म करने के लिए उसे 25 साल की सजा भी हो जाएगी अब क्लोई ये नहीं चाहती है कि उसके भ परवाजे से परिसान कर रहा था और उपर से कैमरा भी लगा हुआ था तो ये लोग चुरू चुप के अंदर नहीं जा सकते थे इसलिए क्लोई अपने भाई को बचाने के लिए एक बहुत बड़ा फैशला लेती है वो एक औरत के पास जाती है और उससे एक खतरना ड्रक् को अपने उपर इस्तमाल करने वाली है दरसल इस ड्रक्स को लेने के बाद इंसान का सरीर और उसका दिमाग काम करना बंद कर देता है और उसका सरीर कुछ समय के लिए पूरी तरीके से मर जाता है तो अब क्लोई अंदर जाने के लिए अपने आपको कुछ समय के लिए मारन वाली है हलाकि उसका भाई ये करने से मना करता है क्योंकि ये खतरनाक साबित हो सकता है तो क्लोई कहती है कि मॉम डैट के जाने के बाद तुम्हारे इलावा मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और अगर तुम भी दूर हो जाओगे तो मैं अकेले रहकर करूंगी क्या या कहन आता है कि ब्रिज की नीचे एक लड़की की लास मिली है वो अपने एड्रेस और नाम पता नहीं बताता है इसके बाद हमें क्लोई को पोस्ट माटम घर के अंदर लिखा जाता है जहां पर बहुत साय डेट बोडिस को रखा गया था उसके पैरों पर एक कार्ड लगाया गय सबी डेट बोडिस के डिटेल्स को लिख रहा था डिटेल्स को लेने के बाद वो एक लास को लेकर के यहां से चला जाता है लेकिन जब वो दर्वाजे को बंद कर रहा था तो क्लोई फॉरण आ करके दर्वाजे को रोग देती है जिसकी हुझे से वो बंद नहीं हो पाता ह और इसी तरीके से बड़ी ही असानी से वो कमरे से बाहर आ जाती है। बाहर आने के बाद वो टोम के फोन को लेने के लिए एविडेंस रूम को ढूड़ रही थी। रूम को ढूड़ते हुए वो एक कमरे में चली जाती है। कमरे के लाइट को on करने के बाद उसने जो देखा, उसे देखने के बाद उसके होस उड़ गए, किसी ने एक लड़की के सरीर को जगा-जगाँ पर काटा था, और उसके सरीर के organs को बाहर निकाला था, यह देख करके Chloe बहुत डर जाती है, उसे nurse का कपड़ा दिखाई देता है जिसे वो फौरण पहन लेती है और कमरे की लाइट को ओफ कर देती है लेकिन इस अवाज को जिमी सुन लेता है और वो चेक करने के लिए कमरे में आता है उसे कुछ दिखाई नहीं देता है तो वो इग्नोर करके यहां से चला जाता है में गेट पर कोई आया था और जिमी उसी से मिलने जा रहा था तो क्लोई भी उसका पीछा करते हुए में गेट तक आ जाती है गेट पर एक डक नाम का बंदा आया था और वो इंसानों के ओर्गंस को लेने के लिए ही आया था दरसल जिम्मी ही है जो जिन्द लोगों के सरीर से उनके ओर्गन्स को निकाल करके उन्हें बेच देता है इन लोगों के बातों से क्लोई को मालम चल जाता है कि ये लोग इंसानों के ओर्गन्स को बेचने का काम करते हैं और वो भी जिन्दा इंसानों के क्योंकि मरे हुए इंसानों के ओर्गंस का कोई काम नहीं रहता खैर अब इसके बाद Chloe evidence room को ढूढने के लिए जाती है और वो एक कमरे में चले जाती है जहाँ पर उसे एक body दिखाई देती है वो body को चेक करती है तो वो body tom की थी उसके body को देखने के बाद Chloe निरास हो करके रोने लगती है वो tom के body को चेक करती है तो उसके सरीर से भी एक किड्नी को निकाला गया था जिसे देख करके वो बहुत ज़्यादा ड़ जाती है और यहां से जाने लगती है लेकिन तभी आचानक tom जिन्दा हो जाता है और वो Chloe के हाथों को पकड़ लेता है तोम को जिन्दा देख करके Chloe खुस और हैरान भी थी Chloe ये सोचकर हैरान थी कि जब tom जिन्दा था तो उसे होस्पिटल में क्यों नहीं लेकर गए क्योंकि यहां के लोग यही काम करते हैं वो जिन्दा लोगों को होस्पिटल में नहीं भेशते हैं बलकि उनके सरीर से ओर्गन्स को निकाल करके उन्हें मिर्द घोसित कर देते हैं Chloe को देख करके tom भी बहुत खुस था tom को गोली लगी थी लेकिन वो मरा नहीं था सिर्फ बहुस हो गया था Chloe कहती है कि मैं दर्वाजे की चाबी लेकर आती हूँ इसके बाद हम दोनों यहां से बाहर निकल जाएंगे तब तक के लिए वो tom को यहां पर लेटने के लिए कहती है इधर जिम्मी ओर्गंस को निकालने से पहले वो अपने चाबी और घड़ी को साइड में रख देता है इसके बाद वो ओर्गंस को निकालने लगता है तो तब यहीं पर चाबी को लेने के लिए Chloe आती है कटर मसीन की आवाज काफी तेज थी इसी बाद का फाइदा उठा करके वो कमरे के अंदर चली जाती है और वो जिम्मी के करीब जा करके चाबी को उठा लेती है और वो चाबी को लेकर के बाहर आ जाती है जिम्मी को इसके बारे में पता भी नहीं चलता है चावी को लेने के बाद क्लोई भाग करके टॉम के पास आती है उसे उठाने के बाद वो उसे ले करके यहां से जाने लगती है लेकिन इधर जिमी को मालूम चल जाता है कि उसके पास से उसकी चावी गाया भै वो चावी को ढूड़ता है लेकिन उसे चावी मिलती नहीं है इधर क्लोई में गेट पर आ करके चावी से दरवाजे को खोलने लगती है लेकिन जिमी कैमरे में इन दोनों को देख लेता है जिसके बाद वो फोरण महां की एक लाइट को ओफ कर देता है इनने भी मालूम चल जाता है कि जिमी ने इन लोगों को देख लिया है अब जिमी एक गेस की सिलेंडर ले करके इनके पास आता है इनने बेहोस करने के लिए यह लोग यहां से बाहर निकल पाते उससे पहले ही जिमी इनकी उपर स्प्रे कर देता है और जहरीली गैस की वज़े से ये लोग बेहोस हो जाते हैं और इसके बाद जिमी इन दोनों को फिर से पकड़ लेता है जिमी कहता है कि तुम यहाँ पर आ करके बहुत बड़ी गलती कर दी हो यहाँ पर आने का मतलब तुम अब मर चुकी हो यह कहते हुए वो क्लोई के सामने टुम के सरीर से उसके लीवर को निकाल देता है जिसकी वज़े से अब टुम पूरी तरीके से मर जाता है इसके बाद जिमी लीवर को रखने के लिए चला जाता है और जैसे तैसे करके क्लोई अपने पैरों के फंदों को छुडा लेती है हाथों के फंदे नहीं छुट रहे थे इसलिए वो कटर मसीन को उठाती है उसे काटने के लिए वो जैसे तैसे करके उस कटर मसीन से अपने हाथ के पट्टों को काट देती है और आखरी बार टॉम को देख करके वो बहुत उदास हो जाती है इसके बाद वो एविडेंस रूम में चले जाती है फोन को लेने के लिए अंदर जाने के बाद वो डीटेल्स को चेक करके टॉम के बोक्स को उठा लेती है लेकिन वो फोन को ले पाती उससे पहले यहाँ पर जिमी आ जाता है और क्लोई अपने हाथों में सिर्फ फेक गन को ही ले पाती है जिमी उस बोक्स को खुला हुआ देखता है तो उसमें से वो फोन को उठाता है फोन को देखने के बाद वो समझ जाता है कि Chloe सिर्फ इस फोन को लेने के लिए ही यहां पर आए है वो ये भी कहता है कि सिर्फ इस फोन के लिए तुमने अपनी जान को जोखिम में डाल दिया है Chloe गन से फाइरिंग करती है तो उसमें से छोटी सी चीज निकल करके जिमी की आँखों में लग जाती है फोन जिमी के हाथों में था Chloe फोन को नहीं ले पाती है और वो बिना फोन लिये भागती है और भागते हुए वो उपर के कमरे में चले जाती है जहां पर बहुत सारे जिंदल आसों को रखा गया था और इन सभी के सरीर के ओर्गन्स को निकाल दिया गया था अब जिमी क्लोई को कैमरे में देख लेता है कि अगर तुमें ये फोन नहीं मिला तो तुमारे भाई को उम्र कैथ की सजा हो जाएगी और पचीस साल कम नहीं होते हैं पचीस साल में तो वो जेल में ही खतम हो जाएगा क्लोई एक कमरे में जाती है जहां पर उसे एक लैंड लाइन फोन दिखाई देता है वो उस फोन से अपने भाई टीजे के पास कॉल कर देती है और अंदर जो कुछ भी हो रहा था वो सब कुछ अपने भाई को बता देती है वो कहती है कि वो यहाँ पर बहुती बुरू तरीके से फस चुकी है तो उसका भाई कहता है कि तुम फिकर मत करो मैं तुम्हें जल्दी बहार निकाल लेता हूँ या कायने के बाद T.J. फॉरन पुलिस के पास कॉल कर देता है पुलिस के आ जाने के बाद T.J. उसे सब कुछ बता देता है इधर क्लोई सिस्टम के जरिये मेल गेट को ओपन कर देती है और तभी पुलिस और उसका भाई उसे बचाने के लिए यहां पर आ भी जाते है क्लोई बहुत डरे हुई थी वो सब कुछ सच सच पुलिस को बता देती है पुलिस वाला भी क्लोई की बातों पर यकिन कर लेता है और वो चेक करने के लिए अंदर जा रहा था लेकिन वो अंदर जाता नहीं है वो क्लोई की उपर हमला कर देता है और उसके भाई की उपर भी हमला करके उसे बहुत पीड़ता है दरासल पुलिस वाला भी जिमी के साथ मिला हुआ था लेकिन क्लोई के पास वो फेक गन थी जिसे वो दिखा करके अपने भाई को ले करके आँसे भाग जाती है और भागते हुए इन लोगों को एक छोटा सा दरवाया दिखाई देता है जिसके द्वारा ये लोग बेस्मेंट के अंदर चले जाते हैं दोनों ही भाई बैन एक जुचरे के करीब देख करके बहुत खुश थे अब कुछ समय बीच जाने के बाद डग वापस आता है अपनी डिलीवरी लेने के लिए उसे एक और लीवर चाहिए था लेकिन अभी तक जीमी ने एक भी लीवर नहीं निकाला है तभी डग को पुलिस की कार दिखाई देती है जिससे वो समझ जाता है कि पुलिस वाला भी जीमी के साथ मिला हुआ है हाला कि पुलिस वाला नहीं चाहता था कि ये बात किसी को पता चले इसलिए वो डग को मार देता है डग को गोली लगी थी वो गिर करके बेहोस हो जाता है इधर क्लोई को एक छोटा सा खिड़की दिखाई देता है जिससे ये लोग बाहर जाएं लगते हैं डग को गोली मारने के बाद ये लोग डग के सरीर से ही उसके लीवर को निकालने वाले थे जिम्मी के पास एक कॉल आया था और वो कॉल पर बात करने के लिए बाहर जाता है तबी वो कैमरे में देखता है कि क्लोई और टीजे मिल करके डग को बचाने की कोसिस कर रहे थे ये दोनों डग को ले करके उपर के कमरे में आ जाते हैं लेकिन तभी यही पर Jimmy आ करके इन लोगों के पास जहरीली गैस फिक देता है पुलिस को देखने के बाद T.J. उसे मारने जा रहा था लेकिन पीछे से Jimmy आ करके उसे इलेक्टिक सोग दे करके बेहोस कर देता है इधर Chloe सिलेंडर का इस्तिमार करके पुलिस वाले को जान से मार देती है इसके बाद Chloe बाहर तो आ जाती है लेकिन अब जिमी टीजे को पकल लिया था जारेली गैस के वज़े से टीजे बेहोस हो गया था और अब जिमी उसके सरीर से उसके ओरगन्स को निकालने वाला था लेकिन कुछ समय के लिए जिमी उसके सरीर से दूर चला जाता है ताकि जब Chloe अपने भाई के पास आये तो वो Chloe को पकड़ सके जिमी का आदा चेरा पुरी तरगे से कोल्ड हो जाता है और जैसे उसका चेरा किसी चीज से टकराता है तो उसका आदा चेरा पुरी तरगे से टूड जाता है अब जिमी जख्मी हो गया था और उसे एक आक से दिखाई भी नहीं दे रहा था वो Chloe को मारने वाला था लेकिन पीछे से डक आ करके उसे चाकू से मार देता है और उसी चाकू को उठा करके Chloe उस चाकू को जिमी के सर में गुसा देती है जिसकी वज़े से जिमी की मौत हो जाती है और फाइनली इन तीनों की जान बच जाती है अब डक को एक लिवर की जरुवत थी जिसके बाद Chloe जिमी के सरीर से लिवर को निकाल करके डक को दे देती है और उसके बदले में Chloe को पैसे मिल जाते है अब भाई और बहन के लाइफ में जो प्रोलम थी वो सुल्व हो जाती है और इसी के साथ ये कहाने बियाई पर समापत हो जाती है तो फाइलली हमारे योट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करने के लिए आपका तहर दिल से सुक्रिया